हलो दोस्तो मेरा नाम डॉक्टर ठाकूर है आज हम बात करेंगे डर के बारे में डर यहाँ मूल भावना सभी इंसानों की होती है हम मैंसे हर कोई कभी न कभी किसी न किसी परिस्तिती में डरता जरूर है लेकिन यह डर कुछ समय के लिए होता है और यहाँ बार-बार हमें नहीं होता वो उसी समय के लिए मर्यादित होता है लेकिन जब यह डर अनुचित होता है जरूरत से जादा होता है और निरंतर होता है और वो किसी विशिष्ट परिस्तितियों में या विशिष्ट चीजों को देखकर या उनका अहसास होने पर हमें होता है तो यह धीरे-धीरे एक मानसिक बीमारी का रूप धारन कर लेता है जिसे हम फोबिया या भय का नाम देते हैं चीजों से या परिस्तितियों से हमें डर का हैसास होता है उसे हम फोबिक स्टिमूलस कहते है जिसके होने के वज़े से हमें डर मैसूस होता है जब डर मैसूस होता है तब घबराट होना, बलड प्रेशर बढ़ जाना या बहुत क करते हैं हमारे अस्पताल में हमारा अस्पताल अकूला महराष्ट्रों में है और हमारी अलग-अलग ब्रैंचे से पूना, नाधपूर, ठाने और हम सारी मानसिक बीमारियों का इलाज करते हैं तथा व्यसन मुक्ति का भी इलाज करते हैं हमारे पास दो दो अस्पताल है, एक अस्पताल में हम रिष्टेदारों के साथ मरीजों को रखकर इलाज करते हैं, तथा हमारे बास दूसरा अस्पताल है, जिसमें हम रिष्टेदारों के बिना मरीजों को रखकर उनका इलाज करते हैं, तो दोस्तों हम बात कर रहे थे specific phobias की, तो ऐसे वो लक्षन अगर 6 महिना या उससे ज्यादा के समय के लिए हमें किसी व्यक्ति में देखने को मिलते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि वह फोबिया से बीमार है इसका पहला लक्षन है कि किसी भी situation या परिस्तिती या चीज को या किसी जानवर को देखकर बहुत ज्यादा भैक उत्पन ह हो जाना या बहुत ज्यादा चिन्ता की स्थिती पैदा हो जाना दूसरा लक्षन है कि अगर कोई व्यक्ति उस परिस्तिती में या उस वस्तु को देखकर या उस जानवर को देखकर एकदम से डर जाता है चिन्ता उसके अंदर उत्पन हो जाती है तो तो उसे हम एक important पर मानलो कोई व्यक्ति अपने घर में काम कर रहा हो और आचना कुछे चिपकली दिख जाती है तो वो तुरंट घबरा जाता है घबरा मैसूस होना है चिलाना शुरू कर देते हैं अक्सर कोई लड़की हो तो वो अपने आपको कमरे में बंद कर देती हैं बहुत घबरा जात है तो इस तरीके से लाइक जिस तरीके से हम कोई बटन चालू करते हैं और पंका गुमना शुरू हो जाता है उसी तरह से यह ट्रिगर फैक्टर या यह डर की स्तिती उनके अंदर इस तरह से डर उत्पन कर देती हैं तीसरा इंपोर्टन लक्षन है यह लोग इस डर की स्ति से या फिर जिस चीज से उन्हें डर लगता है उस चीज से दूर भागने की कोशिश करते हैं या उन्हें टानने की कोशिश करते हैं मानलो अगर किसी को ब्रीज क्रॉस करने का डर हो पुलिया क्रॉस करने का डर हो तो वह अक्सर उस रास्ते से न जाते हुए किसी और रास् लेकिन वो टालेंगे कि हमें ब्रीज से नहीं गुजरना इस बीमारी का चाउता लक्षन होता है कि तुलनात्मक तोर पर अगर किसी नॉर्मल व्यक्ति को हम देखे और उसके सामने वही डरावनी चीज आए जो एक फोबिक बीमारी वाले पेशन्ट के सामने आए तो तुलना डर लगेगा उससे कई गुना ज्यादा और कई ज्यादा देर तक जिसे फोबिया है उसे डर लगेगा मान लो उसके सामने कुट्ता है तो वह ऐसे रियक्ट करेगा या इतना डर जाएगा कि उसके सामने जैसे शेर आ गया पाच्वा महत्पूर्ण लक्षन है इस बीमारी क कि यह जो लक्षन सारे हमने उपर अभी तक बताये है यह लक्षन माने डर चिन्ता या फिर इन सिचुएशन को टालने के लिए अगर कोई दूर भागने की कोशिश 6 महिने या उससे ज्यादा के समय के लिए कर रहा हो तो उसे हम कह सकते हैं कि उसके अंदर वह फोबिया की बिमारी है छटा और अंत का लक्षन यह है कि यह जो चिन्ता या डर होता है किसी भी सिचुएशन या किसी चीज के बारे में यह उनके काम में रुकाउट पैदा करता है तथा उन्हें काफी तकलीफ होती है इन चीजों से और वह उन्हें ज़्यादा तर अवोईट करने की कोशिश करते, इस विमारी के तीन मुख्य टाइप से, इसमें पहला है एनिमल, इसमें एनिमल का डर लगता है, जिसमें इंसेक्स भी है, लाइक किसी को कुट्य का डर होगा, किसी को स्पाइडर का, छिपकली का डर, दूसरा टाइप है, और बिजली कड़कड़ाने का डर ऐसा हो सकता है एक तिसरा टाइप होता है जिसमें खून का डर उस व्यक्ति को होता है जिसे ब्लर्ड इंजेक्शन इंजूरी फोबिया भी कहे तो यह एक बिमारी है जिसमें अलग-अलग लक्षन हमें दिखते है और लोग काफी डरावने सहमे हुए हमारे पास आते हैं उन्हें अक्सर ये लगने लगता है कि इस डर का कोई इलाज नहीं है बट हमारे अस्पताल में हम काफी ऐसे मरीजों को ठीक कर चुके हैं और हम अभी भी कर रहे हैं इसमें अलग-अलग treatment दी जाती है कुछ लोगों को दवाईयों से खायदा हो जाता है कुछ लोगों को समोहन या फिर counseling जिसे समूपदेशन भी कहते हैं और एक desensitization therapy होती है जो specifically इस बीमारी में इस्तिमाल की जाती है तो दोस्तों आपके आसपास या आप खुद भी इस बीमारी से ग्रसित होंगे या आपके कोई रिष्टेदार, मित्र अगर इससे परिशान होंगे तो आप जरूर हमसे संपर्ख कीजिए आपको अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो जरूर इसे अपने WhatsApp, Facebook ग्रूप पर शेर कीजिए कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इसे पहुचाए धन्यवाद